बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 165 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 165 है about improved locking through SRWs। Previously हमने कई ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक्स डिस्कस की हैं सिंक्रोनाइजेशन के लिए, जिसके अंदर हमने देखा है क्रिटिकल सेक्शन हमने दिखाया कि जी ये कंपेयर किया जाए तो एक ऑप्टिमल मेथड है और उसको मज़ीद इम्प्रूव किया जा सकता है बाय स्पिन काउंट, और दूसरी टेक्निक्स भी हमने डिस्कस की हैं। एस आर डब्ल्यूज़ हमने देखा है कि लाइट वेट लॉक्स हैं और डुअल मोड के अंदर हैं, तो इसके कई सारे हमें एडवांटेजेस नज़र आते हैं। तो हम इन एडवांटेजेस को कैसे यूज़ करेंगे ताकि हम अपने जो सिंक्रोनाइजेशन ओवरहेड्स हैं उनको रिड्यूस कर सकें। तो एस आर डब्ल्यूज़ का एक सबसे बड़ा एडवांटेज जो है वो उसका शेयर्ड मोड है। शेयर्ड मोड के अंदर ऐसा नहीं है कि एक जो वेरिएबल बिल्कुल लॉक हो गया आप उसको रीड भी ना कर सकें। शेयर्ड मोड के अंदर रहते हुए आप लॉक्ड वेरिएबल्स को भी रीड कर सकते हैं, तो इससे आपको एक तरह की ऑप्टिमाइजेशन मिल रही है। जिस प्रोसेस ने सिर्फ रीड करना है उसको वेट नहीं करना पड़ेगा उस डेटा आइटम के अनलॉक होने का। आ, इसके अलावा ये लाइट वेट हैं, बहुत कम प्रोसेसिंग रिक्वायर करते हैं, फास्टर इनकी एग्जीक्यूशन होती है, फ्यू इंस्ट्रक्शंस के इसको ऑपरेशंस रिक्वायर्ड हैं, और मज़ीद मैटर्स जो हैं वो सिंप्लीफाई हो जाते हैं क्योंकि ये रिकर्जन का इस्तेमाल नहीं करते हैं। जब रिकर्जन का इस्तेमाल होगा तो स्टैक मेंटेन करनी पड़ेगी, आपको जो प्रीवियस स्टेटस है उसको मेंटेन करना पड़ेगा और उसको स्टैक के ऊपर स्टोर भी करना पड़ेगा। तो ये सारे एडवांटेज हमें एस आर डब्ल्यूज़ में नज़र आते हैं, जिससे हमें पता लगता है कि इसके कम ओवरहेड होंगे, कम ऑपरेशंस ये इस्तेमाल करेगा और इसके अंदर ज़्यादा सिंप्लिसिटी होगी, फास्टर एग्जीक्यूशन होगी। अब अगर हम एस आर डब्ल्यू की जो परफॉर्मेंस है उसको हम एवेल्यूएट करना चाहते हैं तो उसके लिए तरीका हम पहले ऑलरेडी बना चुके हैं। जिस तरह कि हमने एक प्रोग्राम बनाया था और उस प्रोग्राम के अंदर कई सारी हमने थ्रेड्स रन की थी और उसके अंदर हम पैरामीटर के अंदर पास करते थे कितनी थ्रेड्स और कितने वेरिएबल्स, और उस थ्रेड ने सिंपली क्या करना है, उतने दफ़ा उसने डिले करना है और वेरिएबल को इंक्रीमेंट करते जाना है। हर थ्रेड ने यही काम करना है और नंबर ऑफ़ थ्रेड्स जो है वो हम स्पेसिफाई कर सकते हैं कि कितनी थ्रेड्स ने रन करना है। अब अगर उसको हमने देखा था कि अगर कोई भी हम सिंक्रोनाइजेशन कंस्ट्रक्ट नहीं यूज़ करते तो फिर हमारी रन टाइम कितनी एग्जीक्यूशन कितनी देर में होती है, रन टाइम एग्जीक्यूशन कितनी है, एग्जीक्यूशन टाइम कितना है। और फिर हमने देखा था कि अगर हम दूसरे कंस्ट्रक्ट्स जैसे कि क्रिटिकल सेक्शन यूज़ करते हैं या इंटरलॉक्ड फंक्शंस यूज़ करते हैं या म्यूटेक्सेस यूज़ करते हैं तो तब क्या हमारे पास रन टाइम आता है, और उन तमाम रन टाइम्स को कंपेयर करके हम देख सकते हैं कि बेस्ट परफॉर्मेंस किसकी है। अब यही चीज़ हम एस आर डब्ल्यूज़ के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। वही प्रोग्राम हम रीराइट कर सकते हैं जिसके अंदर के लॉकिंग के लिए जो हम यूज़ कर रहे हैं।
कंस्ट्रक्ट वो एस आर डब्ल्यूज़ होंगे। और इस केस के अंदर एस आर डब्ल्यूज़ जो वो यूज़ कर रहे हैं, अभी हम एक्सक्लूसिव मोड के अंदर यूज़ कर रहे हैं, उसको हम शेयर्ड मोड में भी नहीं यूज़ कर रहे, क्योंकि एक्सक्लूसिव मोड जो है उसकी ओवरहेड्स जो हैं वो ऑफ कोर्स ज़्यादा हैं, ज़्यादा कंस्ट्रेंड है, उसके ओवरहेड्स ज़्यादा हैं, तो इसलिए हम उसको एक्सक्लूसिव मोड के अंदर यूज़ कर रहे हैं। उसी प्रोग्राम को अगर आप मॉडिफाई कर लें कि वो एस आर डब्ल्यूज़ को इस्तेमाल करें, उसको अक्वायर करें और उसको रिलीज़ करें और उसकी मदद से लॉकिंग परफॉर्म करें, तो उस प्रोग्राम का फिर हम रन टाइम निकाल के दूसरे प्रोग्राम्स के साथ या क्रिटिकल सेक्शन के साथ उसको कंपेयर करके देख सकते हैं कि कोई हमें इम्प्रूवमेंट हासिल हुई है या नहीं हुई है। हमने एग्जैक्टली यही काम किया, उस प्रोग्राम को मॉडिफाई किया यूजिंग एस आर डब्ल्यूज़ और फिर उसका रन टाइम लिया और उसको क्रिटिकल सेक्शन के रन टाइम के साथ कंपेयर किया, तो आप देख सकते हैं जो रिज़ल्ट आए हैं उसको आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। फर्स्ट केस में हमने एस आर डब्ल्यू के साथ इसको रन किया और वही थर्टी टू थ्रेड्स दी और टू फिफ्टी सिक्स थाउजेंड हमने वैल्यू दी है वेरिएबल की। तो आपके पास जो टाइम आ रहा है यहाँ पे आप टाइम देख सकते हैं और इसको कंपेयर कर सकते हैं जब हमने क्रिटिकल सेक्शन के साथ ये काम किया, तो ऑफ कोर्स हमें यहाँ पे काफ़ी डिफरेंस नज़र आ रहा है, ट्वाइस या थ्राइस का हमें वन पॉइंट फाइव टाइम्स का हमें डिफरेंस नज़र आ रहा है कि एस आर डब्ल्यूज़ जो हैं वो उसका रन टाइम कम है, तो ऑफ कोर्स उसके अंदर ओवरहेड्स कम हो गए। और फिर मज़ीद नंबर ऑफ़ थ्रेड्स को इंक्रीज़ किया, अब हमने नंबर ऑफ़ थ्रेड्स सिक्सटी फोर कर लिया और हर थ्रेड के लिए जो वेरिएबल काउंट है वो हमने ये वही टू फिफ्टी सिक्स थाउजेंड ही रखा है। तो इधर आप रन टाइम नोट करें एस आर डब्ल्यूज़ के केस में और इधर आप नोट करें सी एस के केस में तकरीबन ट्वाइस का फ़र्क है। और मज़ीद अगर हम मज़ीद नंबर ऑफ़ थ्रेड्स इंक्रीज़ कर लेते हैं, अब टू फिफ्टी सिक्स थ्रेड के साथ एस आर डब्ल्यूज़ और सी एस के लिए टू फिफ्टी सिक्स थ्रेड्स के साथ आपने इसको कंपेयर किया, तो यहाँ पे जो रन टाइम है और यहाँ पे तकरीबन डबल का फ़र्क आपको नज़र आ रहा है। तो इस लिहाज से हम देख सकते हैं ये हमारे एस आर डब्ल्यूज़ जो हैं वो क्रिटिकल सेक्शन से ज़्यादा ऑप्टिमल है, ज़्यादा फास्टर परफॉर्म कर रहे हैं, ओवरहेड्स जो हैं इनके रिड्यूस हो गए। आप दूसरे मॉडल्स के साथ इंटरलॉक्ड फंक्शंस के साथ भी इसको कंपेयर करके चेक करें और म्यूटेक्सेस के साथ भी कंपेयर करके चेक कर सकते हैं और इसी तरह का कंपैरिजन करके आप देख सकते हैं कि इनमें से कौन सा ज़्यादा ऑप्टिमल है।